हेलो दोस्तों, मैं पूजा एक नई रेसिपी के साथ फिर से आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम बनाएंगे फ्रेंड्स मटर दम आलू। तो ये सब्जी आप फ्रेंड्स पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में फ्रेंड्स। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो आप जो भी तेल इस्तेमाल करते हो वो डाल दीजिएगा। तो कुछ खड़े मसाले मैंने लिए हैं फ्रेंड्स, एक तेज़पत्ता, दो लाल मिर्च, जीरा, काली मिर्च के कुछ दाने, लौंग के कुछ दाने, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, जावित्री। और बस इसे हमें दस सेकेंड के लिए भून लेना है फ्रेंड्स। तो ये सारे चीज़ जैसी लाल हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे दो बड़े साइज़ का रफली चॉप किया हुआ प्याज। तो प्याज को हमें दो मिनट के लिए भुनना है फ्रेंड्स, ताकि प्याज हमारा लाल हो जाए और सॉफ्ट भी हो जाए। तो प्याज हमारा जल्दी से सॉफ्ट हो जाए फ्रेंड्स, इसके लिए हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच नमक। इससे आपका प्याज बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा और जल्दी लाल भी हो जाएगा। तो इसे हमें दो मिनट के लिए भून लेना है फ्रेंड्स। तो प्याज को हम ढक देते हैं। तो चलिए अब प्याज को चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए डेढ़ मिनट हो चुका है फ्रेंड्स और प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। ये होममेड लहसुन अदरक का पेस्ट है फ्रेंड्स। तो बस इसे हम डाल देंगे और आधे मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन निकल जाए फ्रेंड्स। देखिए प्याज काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है फ्रेंड्स। इस पॉइंट पे आप तेज़पत्ता को निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ निकाल देती हूँ। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ उबला हुआ आलू का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। आप चाहे तो कच्चा आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और बड़े पीसेस इस तरीके से आप काट लें। और आलू अगर कच्चे हैं तो फ्रेंड्स इसे आप दो से तीन मिनट के लिए भून लीजिएगा। अगर उबले हुए हैं तो बस इसे एक मिनट के लिए भून लीजिएगा फ्रेंड्स। तो नमक हम इसमें डाल देंगे ताकि आलू में अच्छे से नमक ऑब्जॉर्ब कर ले, ताकि आलू खाने में बेस्वाद ना लगे फ्रेंड्स। अगर आलू कच्चा भी है तो भी आप इसमें डालिएगा, अगर उबला हुआ आलू है तो भी आप इसमें नमक इस पॉइंट पे ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए आलू को भी हमने एक मिनट के लिए भून लिया है फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो बस अब इसमें हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब एक कटोरी हम लेंगे मटर और मटर को भी हम इस तरीके से डाल देंगे। तो अभी नए मटर आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो इसे ज़्यादा ना भूने, ना ही तो आपके मटर गल जाएंगे। तो सारी चीज़ें अच्छे से जब भुन जाएंगी तो आप इस पॉइंट पे मटर को डालिएगा, आपके मटर गलेंगे भी नहीं और बहुत अच्छे से पक भी जाएंगे फ्रेंड्स। तो कुछ सूखे मसाले में हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच ही डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच ही हम डालेंगे Kitchen king masaala powder. तो मसाले का मैंने यहाँ बहुत ही कम इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस मसाले को भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे ताकि मसाले का कच्चापन निकल जाए। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद साथ ही हम डाल देंगे एक बड़े साइज़ का टमाटर कटा हुआ।
और साथ ही में हम इसे भून लेंगे फ्रेंड्स मसाले के साथ ही। तो एक मिनट के लिए हम इसे भून लेंगे। ये आलू मटर बहुत ही चटपटी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स खाने में। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा। तो इसे हम एक मिनट के लिए ढक देते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए एक मिनट हो चुका है, अच्छे से इसे हम चला लेंगे। आप चाहे तो फ्रेंड्स ये सब्ज़ी इसी तरीके से आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप इसे पूरी के साथ खाइएगा, पराठे के साथ। और ये देखिए फ्रेंड्स मटर भी अच्छे से पक गए हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है फ्रेंड्स कि कच्चा है। आप इसी तरह आलू भी उबले हुए ही हैं फ्रेंड्स, तो सारी चीज़ें अच्छे से पकी हुई हैं। तो आप इस तरीके से भी सब्जी को सर्व कर सकते हैं। लेकिन मैं इसमें आधा कप इसमें पानी डालूँगी फ्रेंड्स। तो आधा कप पानी हम इसमें और डाल देंगे। तो बस अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स। और बस इसे लो फ्लेम पे इसे हम एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे। तो देखिए डेढ़ मिनट हो चुका है और ये आलू मटर दम बनकर तैयार है फ्रेंड्स। देखिए ये सब्ज़ी बहुत ही चटपटी बनती है फ्रेंड्स। जैसे आप वीडियो में देख रहे होंगे कि कितनी चटपटी सब्ज़ी होगी। ये सिर्फ देखने में ही नहीं फ्रेंड्स, खाने में भी बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स। अगर आपके उबले हुए आलू है तो ये बिल्कुल पाँच मिनट में बन जाएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो मैंने इसे चावल के साथ सर्व किया है फ्रेंड्स। और ये हमारी चटपटी सब्जी बनकर तैयार है बिल्कुल पाँच मिनट में फ्रेंड्स। बहुत ही चटपटी है, बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड्स। गर्मा गर्म आप इसे सर्व कीजिए। आप इसे पूरी के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या सिंपल राइस के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.